विल्कम बैक टूर चानल इंग्लिश माध्यम, इंग्लिश माध्यम के प्लाट्फॉर्म पे मैं हूँ आपकी एडुकेटर प्रियांका ठाकुर और हम सॉल्व कर रहे हैं एडिटोरियल बेस्ट्रैक्टिस एक्सरसाइज, स्टार्ट करते हैं आज का सेशन विद तॉर्ट स्टार्टिर आपका है । उसको हमकी है आपको क्या करना है आपको हमने है और नहीं बदला है चौिस्पूरह्यापकी है जल Ernstärt करते हैं लिit को प्रावधान बंदाले गया है किस्टीज के लिए जो कि इग्रिकल्चर सेक्टर के विस्तार की बात करते हैं उसको बदलने की उसको ट्रांसफॉर्म करने की बात करते हैं उसमें ख्रांती लाने की बात करते हैं इसमें ज़ादा फोकस दिया गया है इस तिर्टा को सिस्टेनिब्रेटी का मतलब होता है, स्थिर्ता को ठीकि है, प्रोड्टेविटि उनकी परफॉर्मेंस को अत्पादन जो है इसको उसको उसके उपर जोर दिया जाएगा और एकनॉमिक ग्रोथ और किसानों की एकनॉमिक ग्रोथ के उपर ध्यान दिया चाहेगा. करोड किसानों को विजन किया जा रहा है. मतलब कि उनकी सपना देखा जा रहा है कि उनको इनिशियेट किया जाएगा, शुरू किया जाएगा कि इसमें नाच्रल फार्मिंग में अगले दो साल के अंदर अंदर. इस एंटर्प्राइज इस तो बी कॉंप्लिमेंटेड बाइस्टाबलिशिंग 10,000 बायो इन्पूर्स रसोर्स सेंटर्स पर सस्टेनेबल फार्म प्राक्टिसेज वो रहा है. इस जोखिम का जो काम है, इसको कैसे इंप्लिमेंट किया जाएगा, कॉंप्लिमेंट करना मतलब इसको कंप्लीट किया जाएगा, 10,000 बायो इन्पूर्स रसोर्स सेंटर्स बनाके, जो की सस्टेनेबल फार्म प्राक्टिसेज के लिए होंगे. To enhance vegetable production and streamline the supply chain, the budget emphasizes promoting farmer, producer, organizations, cooperatives and start-ups. बोल रहे हैं कि vegetable के उत्पादन को बढ़ोतरी देने के लिए क्या किया जाएगा, streamline किया जाएगा, streamline करना मतलब सुगम बनाना, effective बनाना, किस चीज को supply chain को सुगम बनाया जाएगा, किस चीज को promote करने में, किस चीज को प्रुचसाहित करने में, farmer, producer, organization बनाया जाएगी, cooperatives बनाया जाएगी, start-ups बनाया जाएगी. Playing a critical role in the collection, storage and marketing of vegetables को रहे हैं, vegetables के collection में, storage में, marketing के लिए एहम रोल नभाने के लिए, these entities will have farmers receive better prices and reduce post-harvest losses. तो यह जो संस्थाएं बनाया जाने की बात की जा रही है, यह संस्थाएं किसानों की मदद करेंगी कि भई, उनको बहतर price मिले, उनके उत्पादन के बहतर price मिले, और harvest फेसल के उग जाने के बाद में, कटाई के बाद में, जो losses होते हैं, वो कम हो जाएगे. ठीक है, another notable initiative is the release of 109 new high yielding and climate resilient varieties of 32 field and horticulture crops, बोल रहे हैं, दूसरा एक जो बहुत ही, एहम notable initiative लाया गया है, लाने की बात की गई है, वो यह है कि 109 high yield, high yield जनका produce जो है, वो जादा होता है, जिसमें थोड़े में जादा चीज़ें मिलने लग जाएंगी. वैसा और climate resilient, climate resilient मतलग कि climate अगर बहुत जादा खराब होता है, बहुत जादा गर्मी पर जाती है, बहुत जादा extreme ठंड पर जाती है, तो उसको भी जहल जाए. ऐसी varieties उगाई जाएंगी 32 field और horticulture crops की, बागवानी के crops की ऐसी 32 प्रजातियां उत्पन की जाएंगी. It aims to address climate change challenges and ensure stable agricultural products. इसका उदेश यह है कि climate change से होने वाले जो असुविधा है, उससे deal किया जाए, उससे निप्टा जाए और stable agriculture, stable मतलग स्थिर, कि मौसम चाहे कैसा भी हो, हमें अपना उत्पादन मिल रहा है. ऐसी विवस्था बनाई जाए, setup बनाया जाए. ठीक है, यह उसक तरीका है. A review of the agricultural research setup is also planned. जो agriculture research का जो धांचा है, उसको भी उसके review के लिए भी planning की गई है. ठीक है, कि इसके उपर भी research की जाएगी, develop किया जाएगा, review किया जाएगा इसको. In a bid to reduce the country's dependence on imported edible oils. पूल रहे हैं कि एक प्रयास है कि देश का edible oil का जो import है उसको कम किया जाए या देश की जो निरभरता है edible oil के import के उपर उसको कम किया जाए. The budget introduces measures to boost the cultivation of mustard, groundnut, sesame, soybean and sunflower. तो budget में ऐसे कदम उठाने की बात की गई, जिनसे की mustard, सरसों, groundnut, मुफली, sesame, sesame, till का तेल जो होता है शायद, ठीक है, soya bean और sunflower इन सब चीजों के उतपादन को बढ़ोतरी देने के लिए मदद मिले. Digital Public Infrastructure, DPI is set to revolutionize the sector by covering farmers and their lands within three years. Digital Public Infrastructure एक बनाया जाएगा, जो की revolutionize, revolutionize मतलब इसको पूरी तरीके से परिवर्तित कर देगी, बहुत जादे इसमें बदलाव, क्रांतिकार ये बदलाव लेकर आएगी, सेक्टर में कैसे किसानों को cover करेगी ये और उनकी lands को अगले तीन साल के अंदर-अंदर cover करेगी, अब cover करने का मतलब ये निकिस चीज से ढख देगी, पर इसके अंदर क्या होगा, कि उनके जैसे protect किया जाएगा, कि भेई फसल का insurance हो गया, बीमा हो गया, ऐसी चीजों से उनको cover किया जाएगा, और उनको सूची बद किया जाएगा, शायद ये कहना चाह रहे होंगे. However, these ambitious provisions face implementation challenges, हाला कि ये जो बहुत ही महत्वकांशी उजनाएं हैं, इनके implementation जो है, बहुत बड़ा challenge है. ठीक है, the widespread adoption of natural farming practices requires sustainable training and support. बोल रहे हैं, आप जैसे की बात करें कि हम सभी को natural farming practices में like कराएंगे, तो इतने बड़े पैमाने पर अगर आप natural farming practices पे लेकर आना चाहते हैं अपने किसानों को, तो उसके लिए आपको substantial, यानि की बहुत भड़ी मात्रा में training और support की जरूत होगी, which may strain resources, जिससे आपके संस बाधनों के उपर असर पड़ेगा, establishing 10,000 bio input resource centers and enhancing FPO's necessitate better coordination and investment, बोल रहे हैं, 10,000 bio input resource बनाने की बात तो कर गी आपने, लेकिन FPO's को enhance करना, इनको बनाना, इसके लिए आपको coordination और investment दोनों ही चाहिए, ठीक है, promoting climate resilient crop varieties and boosting oil seed production, hinge on robust extension services, अब वही बात आ गई, कि जहां पर बात कर रहे हैं, climate resilient crop varieties develop करने की, और oil seed production को develop करने की, तो उसकी जो growth है, वो पूरी तरीके से बहुत ही मजबूत extension service के उपर निरभर करेगी, extension क्या, loan का extension, उनके duration का extension, कितने duration तक loan दिया गया है, उसका extension, ठीक है, तो उसके उपर निरभर करेगी, DPI initiatives also require up overcoming technological barriers and ensuring equitable access, वो रहे हैं, जो DPI के प्रावधान है, DPI के जो process है, इसमें और क्या चाहिए, कि हमें technological barriers, जो भी हमारे पस technology की कमी है, उसको हम overcome करें, और equitable access, equitable मतलब fair, सब के पास में fair opportunities हो, fair अधिकार हो कि सब को ये मौका मिले, addressing them is vital for realizing the budget's vision, अब इन मसलों को निपटना, इन मसलों को solve करना, ये बहुत जादा एहम हो जाता है, अगर हम इस budget को हकीकत बनाना चाहते हैं, तो ये था passage, बहुत ही simple और short सा passage था, budget release हुआ है, उसके अंदर किसानों को क्या मिला है, और किसानों के लिए क्या-क्या सपने लेक जराई है सरकार, उसके बारे में चर्चा करी गई है, ठीक है, चलिए, which initiative in 2024-25 budget is aimed at addressing the challenge of climate change in agriculture, बोर रहे हैं, इन में से कौन सा incident है, कौन सी initiative है, कदम है 2024-25 के budget में, जिसका उदेश है कि climate change से होने वाले प्रभाव जो होंगे agriculture पर उन से निपटा जाए, तो इसके लिए उनने क्या किया, इसके लिए उनने high yield वाली जो crops है, या फिर climate resilient crops है, उनकी varieties डेवलाप करने की बात की गई, ठीक है, 109 varieties बराने की बात की गई, establishing 10,000 bio input resource centers, incorrect है, introducing high yielding and climate resilient crop varieties, option B is correct, what measures has been introduced in the budget to help farmers receive better prices and reduce post harvest losses, तो उसके लिए उनने बोला कि हम FPOs बनाएंगे, farmer producer organizations और cooperatives और start-ups यह चीज़े बनाएंगे, जो आपको हर तरीके से cover करेगी, आपके harvest के बाद होने वाले losses से बचाएगी, आपको आपके फसल की सही कीमत दिलवाएगी, यह सब काम करेंगे, establishing bio input resource centers, incorrect है, boosting oil seed production, incorrect है, यह किसली किया जाना था, ताकि हमारा जो dependence है, बाहर से import करने, oil, वो भी edible oil बाहर से import करना, वो कम हो जाए, ठीक है, promoting farmer producer organizations, cooperatives and start-ups, बिलकुल correct है, option C is correct, why might the widespread adoption of natural farming practices present challenges according to the passage, बोल रहे हैं, क्यों लगता है कि widespread, जो बुरा हम अगर सभी किसानों को natural farming practices की तरफ लेकर रहे, तो इसमें बहुत जादा challenges आएंगे, क्यों आएंगे challenges, क्यों कि इसके लिए हमें निरंतर training, बहुत बड़ी मात्रा में training और support की जरूत होगी, जिससे हमारी resources के ओपर, हमारी संसाधनों के ओपर असर पड़ेगा, प्रभाव पड़ेगा, It requires the introduction of new crop varieties, incorrect है, It necessitates substantial training and support, which may strain resources, option B is correct. What can be inferred about the potential impact of digital public infrastructure, DPI on agriculture based on the passage, वो रहे हैं, DPI का agriculture के ओपर, क्या संभावित प्रभाव पड़ेगा, तो बोला गया कि DPI के आने से, DPI के लिए हमें technology में जो barriers हैं, उनको हटाना पड़ेगा, और सबको fair opportunities मिलें, ये सुनिश्चित करना पड़ेगा, It will immediately solve all the current agriculture issues, देखो ऐसी किसी के पास हम भी जादो की छड़ी नहीं है, कि घुमाई और बस सारी problems solve होगे, कोई भी सरकार है, Congress है, चाहे BJP है, चाहे त्रेंड मुल है, चाहे जो मर्जी, आम आदनी पार्टी है, ठीक है, और मान लो कि जो उतकी top management है, top leader है, वो करप नहीं है, लेकिन बीच में कहीं ना कहीं, कोई ना कोई तो corrupt होगा ही, जिसका परिवार होगा, जो अपने परिवार के बारे में सोच रहा होगा, या जिसका उदेश सत्ता में आने का कुछ और होगा, तो यहाँ पे यह लोग इमीडेटली कोई भी resolution लेकर नहीं आ सकते, कि भी यह कर लेते हैं, बस इसके बाद तो हमारी सारी समस्यां दूर हो जाएंगी, नहीं है possible, ठीक है, it will require overcoming significant technological barriers and ensuring equitable access, बिलकुल correct है, इसके लिए हमें technology का जोब की हमारे gaps है, उनको overcome करने की ज़रुत पड़ेगी, और सब के पास में समान रूप से इस चीजों का अधिकार हो, यह हमें द बॉर रहे हैं, कोई भी चीज इतने जादा नहीं हो सकती, अब क्या नहीं हो सकती, इससे जादा डैश है, गाप है, इससे जादा परिशानी वाली नहीं हो सकती, इससे जादा फ्रस्ट्रेटिंग नहीं हो सकती, जब आप पढ़ने बैठे, अपने टेबल के ऊपर, अपने पूरे पक्के एरादे के साथ में, sincere intentions के साथ में, और तब आप थोड़े टाइम बात ये पाते हैं, कि आपका टास्क तो complete नहीं हो, बलकि उसके बज़ाएं, आपके विचार जो है, इधर उदर घूमने चलेगे. However, there are certain techniques that you can use to dash your concentration. लेकिन फिर भी कुछ ऐसे तरीके हैं, जिनका आप इस्तेमाल कर सकते हैं, to boost your concentration हो सकता है, to begin with, शुरुवात करने के लिए, one should dash to create the physical environment, that is conducive dash, conducive to dash thought, पूल रहे हैं, कि शुरुवात के लिए, हमें ऐसा studied environment बनाना पड़ेगा, physical space बनाने पड़ेगी, जो की conducive हो, conducive मतलब जो चीज, जो की हमारा जो possible outcome हम चाहते हैं, उसको लाने में मददगार हो, ठीक है? यानि कि जो भी आप possibility हासल करना चाहते हैं, उसको अचीव करने में सक्षम हो, helpful हो, ऐसे environment बनाना पड़ेगा, to dash thought, there is nothing more dash than when you sit down at your table to study, exciting, बहुत ही, उत्साही है, तो भई आप पड़ने बैठे हैं और आपके विचार इदर दर भर्टक रहे हैं, तो आप excited तो नहीं होंगे उससे, ठीक है, तो incorrect है, frustrating, frustrating मतलब निराश महसूस करना, परिशान महसूस करना, so option B is correct, interesting, interesting मतलब बड़ा ही रूची कार, surprising मतलब चौंकाने वाला, तो यहाँ पर option B, frustrating is correct, frustrating than when you sit down at your table to study with more sincere of the intentions and instead of being able to finish the task at hand, you find your thoughts tiring, tiring मतलब थकाने वाला, ठीक है, wandering, wandering मतलब इदर उदर घूमना, तो जाहर सी बात आपके विचार इदर उदर भामन कर रहे होंगे, worrying मतलब चंता करना, interesting मतलब रूची कार, option B, wandering is correct, however, there are certain techniques that you can use to dash your concentration, commit, commit मतलब किसी चीज़ का commitment किसी चीज़ को करना, ठीक है, enhance, enhance मतलब वृद्धी, discover मतलब कुछ खोजना, convince मतलब किसी को persuade करना, किसी को कुछी चीज़ में convince करना, यानि कि उसको बनाने ला, राजी करना, तो यहाँ पर enhance करने की बात की जा रहे है, concentration को, option B is correct, to begin with, one should dash to create the physical environment, one should lead, lead करना चाहिए उसको, आगे बढ़ना चाहिए, आगे नहीं बढ़ना चाहिए, announce गोषना करने चाहिए, imagine सोचना चाहिए, attempt प्रयास करना चाहिए, तो एक किसी व्यक्ति को प्रयास करना चाहिए, कि वो physical environment ऐसा बना है, जिस हाँ पर आपके सपने हकीकत बन सके, ठीक है, conducive to dash thoughts, अब यहाँ पर thoughts को, flameable का मतलब होता है, यह जल सकता है, highly flameable मतलब कि यह जल सकता है, जलन्शील है, ठीक है, आप इसको मत टच कीजिए, antonym बताना है, ज्वलन्शील का, तो, antonym क्या हो जाएगा, first है non explosive, non explosive का मतलब हो जो जो विस्पोटक नहीं हो, ठीक है, fire resistance, जो आग को रोख सके, प्रतिरोधक हो, incendiary, incendiary मतलब हो आग लगाने वाला, और non combustible, combustion मतलब होता है, जलना, non combustible मतलब जो नहीं जल सकता, ठीक है, so, ओ गया, non combustible, option D, is the antonym for flammable, there is no way I can swallow the ghastly medicine, ghastly का मतलब होता है, horrible, बड़ी ही, बेकार सी, खतरनाक सी, भ्यानक सी, ठीक है, जिन लोगों को दवाईयों को swallow करने से डर लगता है, वो समझ सकते हैं, कि उनको medicines किती बुरी लगती है, horrible लगती है, ठीक है, तो one word substitute करने, जब आप medicine को खाने की बात करें, तो ghastly की बजाए, horrible जो है, वो ज़्यादा apt word है, ज़्यादा suitable word है, कि medicine बहुती horrible है, option D is correct, my sister's paintings were dashed at the national museum, तो उसकी बेहन की painting क्या की गई होंगी, display की गई होंगी, तो were on display, upon display नहीं आएगा, in display नहीं, on display, option C is correct, stick to one's guns, इसका मतलब क्या होता है, stick to one's guns का मतलब रहता है, कि आपने जो भी सोचा है, आप उसी के प्रती वफादार रही है, आपने जिस भी व्यक्ति को चुना है, उसके प्रती वफादार रही है, इसके प्रती वफादार रही है, आपने जो प्रती वफादार रही है, तो शूट आट, किसी को शूट करना, तो remain faithful to, option B is correct, incorrectly spelled word बताना है, relevant, relevant बिलकुल correct है, relevant का मतलब होता है, किसी के अनुरूप, किसी चीज के अनुरूप, immigrate, immigrate के spelling incorrect है, M-I-G-R-A-T-E, immigrate option B is correct, the city of Hyderabad is located, on the heart from Telangana, देखो, Hyderabad का शहर है, वो Telangana के दिल में बसा हुआ है, यानि कि Telangana के सेंटर में है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे, on the heart from Telangana नहीं होगा, in the heart of Telangana होगा, ठीक है, क्या होगा, of the heart in Telangana, with the heart in Telangana, in the heart of Telangana, option C is correct, I was looking for a baron seat, baron का मतलब होता है, बंजर, तो आप बंजर seat को तो नहीं ढून रहे होते हैं, आप खाली seat को ढून रहे होंगे, खाली मतलब, वेकिन्ट, ठीक है, खाली मतलब, वेकिन्ट, तो आप वेकिन्ट सीट ढून रहे हैं, I was looking for a baron seat in the bus, but could not find one, वेकिस, वेकिस सीट नहीं, हालो सीट नहीं, कैसी चाहिए, वेकिन्ट, option C is correct, खाली सीट चाहिए, हालो मतलब होता है, खोखला, फ्रिवालिटी का सिन्नम चाहिए, फ्रिवालिटी का मतलब होता है, जो वेकिती बिलकुल, sincere या serious नहीं, बिना बात के, बाते करे जाए, उसको बोलते हैं, फ्रिवालिटी, meaningful, मतलब, तर्क, संगत, सार्थक, insignificance, insignificance मतलब, जो गैर जरूरी है, not so important है, जिसमें जो lack, sincerity lack करता है, seriousness lack करता है, तो option B क्या हो गया, insignificance हो गया, synonym, frivolity का, option B is correct, contaminate word का, antonym बताना है, इस contaminate का मतलब होता है, दूशित, she spent the entire night, working on top, non-stop, working non-stop, to clean the blood stains from the rug, तो clean मतलब, साफ सुत्रा, contaminated मतलब, दूशित, तो antonym क्यों जाएगा, clean, clean, option D is correct, an imperfect positioning of sun, सूरज की positioning नहीं है, सूरज की alignment है, सूरज, earth और moon की alignment है, ठीक है, वो किस तरीके से structured है, किस तरीके से, atmosphere, sorry, space में टिके हुए हैं, उसको imperfect alignment आप बोल सकते हैं, positioning की बज़ा है, ठीक है, तो imperfect alliance, imperfect alignment, option C is correct, have a bee in your bonnet, इसका मतलब होता है, किसी चीज से, आप बहुत ही जादा obsessed है, आप किसी चीज के प्रती, बहुत ही जादा जुनून फील करते हैं, unable to stay at a pace, place for long, कि एक जगा पे आप लंबे समय तक टिक नहीं सकते, having a cruel intention, और गज़ अगें समवन, किसी के प्रती गलत भावना रखना, दुश भावना रखना, be preoccupied or obsessed with something, option C is correct, the new chief is gifted at the power of eloquence, बोल रहे हैं, जो निया chief है, उसके पास में eloquence की power gifted है, तो gifted at नहीं होगा, gifted with होगा, क्योंकि उसके अंदर भै नहीं है पावर, उसको बच्पन से मिली है, he is born genius, he was born with a gift, तो gifted है, that means gifted with, option C is correct, Anthony Trellope was an industrious and disciplined writer, अब industrious का antonym बताना है, पहले तो आपको industrious का मतलब पता होना चाहिए, इंडस्टरियस का मतलब परिश्रमी, ठीक है, तो antonym क्या होगा, RC, lazy, skittish, चंचल, exhausting, ठकाने वाला, dizzy, dizzy मतलब चक्कर आने वाला, तो यहाँ पर option A, lazy is correct, incorrectly spelled word हमें बताना है, first है, miserable, miserable के spelling बिलकुल correct है, literature, literature जाने की, जो साहिते बगेरा आप पढ़ते हैं, l-i-t-e-r-a-t-u-r-e, literature, option B is correct, fast tedious, अब देखो, fast और tedious, इससे तो आपको लग रहागा, कि बहुत ही, तेज होने वाला कोई काम, लेकिन fast tedious का मतलब होता है, नक्चडा सा, जो ज़ादा बारीकी से हर एक चीज को देखता हो, बहुत अटेंशन से चीजों को जांचता परकता हो और उनमें नुक्स निकालता रहता हो, तो अंटरिम क्या हो गया? लेट, मतलब होता है देर से, स्करप्लस, का मतलब होता है इमांदार, लैक्स, लैक्स का मतलब होता है धीला सा और स्पीडी, मतलब तेज, तो यहाँ पर option C, लैक्स is the correct antonym for fastidious. The recent cloudburst completely dismantled the village and its people, dismantle का मतलब होता है किसी चीज को टुकडों टुकडों में खोल देना, ठीक है उसके बारी एक बारी जो जो पुर्जे थे वो अलग कर दिये गये, dismantle कर दिया गया, ठीक है, लेकिन यहाँ पे जो गाओं के लोग हैं वो बिखर गये, उनके बिखरने की बात क की जारी है, first है took back, took back मतलब वापस लेना, took apart मतलब टुकडे टुकडे हो जाना, बिखर जाना, took up मतलब किसी चीज की शुरुवात करना and took after मतलब किसे मिलना, तो यहाँ पे took apart याने की बिखरने की बात की जारी है, option B is correct. That's all, आज के session में इतना ही, thank you so much for watching, अगर content पसंद आया हो, तो like, share and subscribe जरूर कीजेगा, मिलते हैं next session में, till then keep learning and keep practicing, bye-bye.